सो हेलो स्टूडेंट्स मेरा नाम है वंशज, आप देख रहे हो हमारे channel English world. So guys आज साइंस की टिप्स आ गई हैं और ये 10 टिप्स हैं जिनको अगर आप फॉलो करोगे तो आप Full Marks आसानी से ला सकते हो साइंस सब्जेक्ट में। सो, इसी के साथ इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो, ये 10 टिप्स होने वाली हैं। अगर आप इन 10 टिप्स को फॉलो कर लोगे तो मेरी बात मानो आपके Full Marks आने से आपको कोई नहीं रोक सकता। बस आपको इन 10 टिप्स को अच्छे से फॉलो करना है, ठीक है। टिप नंबर वन, CBSE का लेटेस्ट SAMPLE PAPER। ये बहुत इंपॉर्टेंट टिप है, सारे सब्जेक्ट्स पे आपको ये आपको टिप आपको फॉलो करनी चाहिए। CBSE का जो भी लेटेस्ट SAMPLE PAPER आया है साइंस का, आप उसको डाउनलोड करो और उसको एक बार करके देखो, ठीक है। वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको उससे पता चल जाता है कि किस तरीके का पेपर आया है और किस लेवल का पेपर आ सकता है आपके एग्जाम में। इस SAMPLE PAPER का लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से जाके इसे डाउनलोड कर लेना। अगली टिप देखो, रिवाइज प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। जो प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस होते हैं, जो आपके पास SAMPLE PAPER हो उसमें जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होते हैं उनको ट्राई करके देखो, वही आपके एग्जाम में आ जाते हैं सेम टू सेम उठ के। तो आप उनको प्लीज़ अच्छे से बार बार क्वेश्चंस को ट्राई करो। Previous year question, SAMPLE PAPER mainly आपके पास जो है आप उनके क्वेश्चंस को ट्राई करो। और क्या करो, आप पूरे SAMPLE PAPER को एक बार आप उठाओ और लगातार पढ़ते चले जाओ। बायो ऐसा सब्जेक्ट है, केमिस्ट्री थोड़ा आपका जो थियोरेटिकल चैप्टर्स है उनके जो क्वेश्चन एंड आंसर्स हैं आप सीधा सीधा पढ़ते जाओ, क्योंकि वहाँ से आपके आ सकते हैं SAMPLE PAPERS और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से। थर्ड टिप देखो, रेफरेंस बुक। तो रेफरेंस बुक आपको बहुत ज़्यादा प्रेफर करनी पड़ेगी यहाँ पे। रेफरेंस बुक जैसे ये you like और फिर Xam Idea या फिर जो भी आपके पास रेफरेंस बुक हो आप उसको ट्राई करो। और उसमें जो क्वेश्चंस होते हैं जिनमें ब्रैकेट में लिखा होता है 2017, 2018, 2019 और जिसमें बहुत सारे ईयर्स लिखे होते हैं, उसका मतलब कि ये क्वेश्चन इतने इतने ईयर्स में आ चुका है, बार बार रिपीट हुआ है, तो उन क्वेश्चंस को स्टार लगा के बार बार प्रैक्टिस करो। ये जो आपके रेफरेंस बुक है अगर आपने अभी तक नहीं खरीदी तो भाई खरीदो, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन। या आपके पास जो भी अभी रेफरेंस बुक हो आप उसको भी आप उससे भी क्वेश्चन ट्राई कर सकते हो। फोर्थ टिप देखो, फॉर एमसीक्यूज रेफर एनसीईआरटी। एमसीक्यूज जो आते हैं आपके एग्जाम में आप उसको कैसे कर सकते हो, एनसीईआरटी। एनसीईआरटी की समरी, एनसीईआरटी के डायग्राम्स के नीचे जो आपको कंटेंट होता है, जो बॉक्सेस होते हैं, ब्लू बॉक्सेस होते हैं, समरी इंपॉर्टेंट है, उसमें से एमसीक्यूज आ सकते हैं, तो वो थोड़े इंपॉर्टेंट है। तो एनसीईआरटी की समरी, अब उसमें जो बॉक्सेस होते हैं साइड में ब्लू बॉक्सेस, या फिर जो डायग्राम्स के नीचे आपको कंटेंट दे रखा होता है वो आप अच्छे से पढ़ लेना, आपके एमसीक्यूज वहाँ से अच्छे से हो सकते हैं। या फिर आपके पास जो रेफरेंस बुक या फिर SAMPLE PAPER में आप जब ट्राई करोगे तो वहाँ से भी आपको पता चल जाएगा एमसीक्यूज के बारे में। फिफ्थ टिप देखो, डू ऑल एनसीईआरटी क्वेश्चंस। सबसे important, most important tip, NCERT questions, चाहे वो इंटेक्स्ट क्वेश्चंस हो, चाहे वो बैक एक्सरसाइज के क्वेश्चन हो, चाहे वो एग्जाम्पल्स हो, एक एक क्वेश्चन आपके दिमाग में होना चाहिए, आपको एक एक क्वेश्चन आना चाहिए एनसीईआरटी का, ठीक है। चाहे वो इंटेक्स्ट क्वेश्चन हो, चाहे वो आपके बैक एक्सरसाइजेज हो, भाई एक ही क्वेश्चन को बार बार ट्राई करो, अगर नहीं आ रहा है तो ट्राई करो, पर आपको एनसीईआरटी के सारे क्वेश्चंस आने चाहिए, उसमें से तो भाई क्वेश्चन आ ही जाते हैं। तो एनसीईआरटी से आपको पता ही ज़्यादातर क्वेश्चन फंसते हैं, तो एनसीईआरटी इज़ मस्ट, ये सबसे इंपॉर्टेंट टिप है, इसको दिमाग में बैठा लो। सिक्स टिप पे चलते हैं, practice all bio diagrams. Bio के लिए डायग्राम्स तो करना ज़रूरी है। एक कॉपी लो, नई कॉपी लो या जो भी आपकी पुरानी कॉपीज में पेजेस हो सफिशिएंट, दो से ढाई घंटे बैठो और सारे डायग्राम्स चैप्टर वाइज बना दो, प्रैक्टिस करो, उन डायग्राम्स को लर्न करो, लेबलिंग को अच्छे से लर्न करो, लेबलिंग ज़रूर करके आना, वो इंपॉर्टेंट है। और सारे चैप्टर्स की आप टॉपिक वाइज डायग्राम्स बना लो, जिससे एग्जाम के एक दिन पहले आपको रिवीजन में हेल्प मिले। आप उस नोटबुक को खोलो तो सारे डायग्राम्स आपके सामने हो और आप अच्छे से डायग्राम्स को कर सको। सेवन टिप, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। इस समय एक एक टॉपिक पढ़ने का टाइम नहीं है, तो इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या है एक चैप्टर में से, उसकी वीडियो मैं आपको जल्दी ही लाने वाला हूँ। फिजिक्स केमिस्ट्री बायो की सेपरेट वीडियो बनाऊंगा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे चैप्टर वाइज, तो उनको जाके ज़रूर देखना इंपॉर्टेंट टॉपिक्स करने के लिए, ठीक है। Eighth tip, sources of energy, our environment, management of natural resources, ये सब एक टॉपिक के अंदर आते हैं, इसको बोलते हैं नेचुरल रिसोर्सेज। और वो कितने नंबर का आता है? सात नंबर का। इन तीनों चैप्टर को अभी फ़िलहाल छोड़ दो, आखिरी दिन पे करना, ठीक है। जो लास्ट डे होगा आप उनमें इसको आसानी से कर सकते हो, कोई इतना आपको बड़ा टास्क नहीं इन तीनों चैप्टर को करना, कोई इतने बड़े चैप्टर नहीं है और कोई इतने ज़्यादा मार्क्स के नहीं आएंगे, सिर्फ सात नंबर के आएंगे, तो ये आप कर सकते हो। स्कोरिंग चैप्टर है, पक्के हो जाएंगे सात नंबर, ठीक है। आखिरी में करना इन्हें, पहले मत करने लग जाना, ठीक है। नाइन्थ टिप देखो, लास्ट डे फॉर रिवीजन। ऐसा मत करना कि आखिरी दिन तक, जैसे कल पेपर और रात के एक बजे तक आप चैप्टर ही अंदर से पढ़ रहे हो कि मुझे ये टॉपिक नहीं आता। आखिरी दिन तक आपको सब आना चाहिए, एक एक टॉपिक ऐसा नहीं होना चाहिए ये चैप्टर बचा है, वो चैप्टर बचा है, ये डायग्राम बचा है, वो बचा है। Last day only for revision. जो क्वेश्चन आप SAMPLE PAPER में उठाओ आपको आना चाहिए, ठीक है। लास्ट डे सिर्फ रिवाइज करो, कोशिश करो ज़्यादातर आप सारे subjects physics chemistry bio revise कर सको आखिरी दिन में, कोई ऐसा चैप्टर मत छोड़ देना आखिरी दिन के लिए, ठीक है। आखिरी दिन में पर आप ये तीन चैप्टर कर सकते हो क्योंकि ये सिर्फ सात नंबर के, तो इसमें कोई ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं है आपको, या आखिरी दिन में कर सकते हो, ठीक है। बाकी आप रिवीजन के लिए रखो अपना आखिरी दिन, ठीक है। टेंथ टिप, आखिरी टिप इस वीडियो की, learn from your past experiences. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टिप। प्री बोर्ड दिए आपने, जितने भी आपके स्कूल में प्री बोर्ड होते हैं, एक, एक दो तीन, जितने भी प्री बोर्ड दिए आपने, टेस्ट दिए हैं, मेनली प्री बोर्ड्स की बात कर रहा हूँ मैं, तो उन प्री बोर्ड्स में आपके जहाँ पे नंबर कम रह गए, फिजिक्स सेक्शन में कम रह गए, केमिस्ट्री में रह गए, बायो में रह गए, उस सब्जेक्ट को पहले लो। अगर आप केमिस्ट्री में नंबर कम रह गए तो, तो केमिस्ट्री में कौन से टॉपिक, कौन से चैप्टर में आपके कम रह गए नंबर, तो उस चैप्टर को पहले उठाओ, वो सब्जेक्ट पहले उठाओ। अगर आपके बायो में कम रह गए, आपके फिजिक्स केमिस्ट्री में अच्छे आए हैं, तो पहले बायो को करो, क्योंकि आपको बाकी सब्जेक्ट में आप कर लोगे, बायो आपके लिए थोड़ी हार्ड हो जाएगी, तो आप पहले बायो करो। फिजिक्स में कम आया तो पहले फिजिक्स करो। ऐसे ही चीज़ें करो ऐसे मत करो कि अगर आपको बायो अच्छे से आती है तो पहले बायो ही करोगे, जो नहीं आता पहले वो करो, ठीक है। सो यही थी देखो 10 टिप मैंने आपको दे दी, बहुत ही बेहतरीन 10 टिप है ये। इन टिप्स को फॉलो करोगे तो आपके Full Marks आने से आपको कोई नहीं रोक सकता। सो, कैसी लगी आपको वीडियो? साइंस की मैंने आपको टिप्स दे दी और सब्जेक्ट की भी टिप्स की वीडियोस आने वाली हैं। सबसे पहले लाइक कर दो इस वीडियो को, शेयर कर दो अपने दोस्तों में, और पता है आपको क्या करना है, सब्सक्राइब ज़रूर कर दो। बैक करो, सब्सक्राइब करो पहले, सब्सक्राइब इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। सब्सक्राइब करने के बाद कमेंट बॉक्स में बताओ अगर कोई आपको दिक्कत हो। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की वीडियो मैं आपको जल्दी लाने वाला हूँ तीनों अलग सब्जेक्ट्स की, तो उसको भी देख लेना। बस सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। All the best for your exam, thank you and have a nice day.